हेलो दोस्तों, मैं शहबाज study with math में आप सभी का स्वागत करता हूं। लास्ट video में काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट्स किए थे, मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने सभी के रिप्लाई किए हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मैंने कोशिश करी अपनी तरफ से कि सबको रिप्लाई करूं। मैंने किए हैं जितना मुझसे हो सकता था रिप्लाई, क्योंकि कमेंट बहुत ज़्यादा थे। उस कमेंट सेक्शन में सबसे ज़्यादा जो मैंने देखा, एक क्वेश्चन निकल कर आया है कि मॉक टेस्ट के एनालिसिस किस तरीके से करते हैं। काफ़ी बच्चों को मॉक टेस्ट के एनालिसिस में दिक्कत आती है। काफ़ी लोगों का कहना है कि वो काफ़ी टाइम से प्रैक्टिस करते आ रहे हैं, मगर उनके मॉक टेस्ट में 55, 60, 62 इसके अराउंड marks आ रहे हैं, marks इंक्रीज़ नहीं हो पा रहे। बहुत से लोगों का कहना है कि उनको एनालिसिस करना नहीं आ रहा, किस तरीके से एनालिसिस करें जो हाई रेट हो जाए उनके marks आने के। तो मैं यहाँ पर आपके सामने इस video में मॉक टेस्ट का एनालिसिस खुद करके दिखाऊंगा, बिल्कुल उसी पैटर्न पे जिस पैटर्न पे मैं फॉलो किया करता था। आप यकीन मानिए, अगर आप इस video को पूरा देखेंगे तो आपको अपने हिसाब से किसी भी एग्ज़ाम के लिए तैयारी के लिए मॉक टेस्ट में एनालिसिस इस तरीके से कर पाएंगे कि कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है आगे आने वाले एग्ज़ाम्स में। ये video सफिशिएंट होगी आपके लिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट video है, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। पूरे यूट्यूब पे इस तरीके का mock analysis किसी ने नहीं किया होगा, क्योंकि ये खुद मेरी strategy है। मैं अपने टाइम पे ये फॉलो किया करता था और वही मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, ये कहीं नहीं मिलेगा आपको। तो स्टार्ट करते हैं मॉक टेस्ट का एनालिसिस किस तरीके से करना है हमें और क्यों ज़रूरी है। ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं, मॉक टेस्ट देते हैं, मॉक टेस्ट दे के अपने marks देखते हैं, marks उनके ज़्यादा आते हैं तो वो खुश हो जाते हैं, उसके बाद छोड़ देते हैं। वो ये नहीं देखते कि वो क्या गलती कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। अगला टेस्ट देते हैं, उसमें कम आते हैं, फिर वो डीमोटिवेट हो जाते हैं। इस तरीके से हमें मॉक टेस्ट देने हैं कि हमारी कंसिस्टेंसी बढ़ जाए। बिल्कुल हर टेस्ट में अगर 70 आ रहे हैं तो 70 से कम ना आए, फिर उससे ज़्यादा ही आए। वो कैसे आएंगे वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो मॉक टेस्ट में हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेके चलेंगे कि स्टूडेंट का। कोई स्टूडेंट है, वो एनटीपीसी का कोई मॉक टेस्ट देता है। अगर वो मॉक टेस्ट एनटीपीसी का देता है तो मॉक एनटीपीसी का आपको पता है 30 marks की यहाँ पर मैथ्स आएगी, 40 marks का यहाँ पर करंट अफेयर और 30 marks की यहाँ पर रीजनिंग का सेक्शन आएगा। अब हम मानते हैं कि जो स्टूडेंट जो है एनटीपीसी का मॉक टेस्ट लगा रहा है, उसने इस टेस्ट में 75 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए। 75 क्वेश्चन अटैम्प्ट जब उसने किए हैं, उसमें से उसने मैथ्स में 24 अटैम्प्ट किए, जनरल अवेयरनेस में 25 अटैम्प्ट किए और रीजनिंग में उसने 26 अटैम्प्ट किए। जब उसने अपना टेस्ट कंप्लीट कर लिया तो उसने रिजल्ट ये देखा कि उसके 60 क्वेश्चन तो राइट थे और 15 क्वेश्चन जो थे रॉन्ग थे। तो उसने marks अपने जो ऑब्टेन किए वो 55 थे, उसके marks 55 थे। अब वो डीमोटिवेट होने लगा कि ऐसा क्या हो गया कि मैंने 55 marks रह गए, अब वो क्या ऐसा करे कि उसके marks इंक्रीज हो जाए। अब यहाँ पे स्टूडेंट की दो कैटेगरी हैं, एक तो वो जो यहाँ पे 55 marks देख के थोड़ी देर डीमोटिवेट होंगे, फिर कोशिश करेंगे दूसरा टेस्ट लगा लें, बिना उसको एनालिसिस किए छोड़ देंगे। मगर अगर आप इस video को देख रहे हैं तो मेरी बात लिख के ले लीजिए, एग्ज़ाम को क्लियर करने की जो सबसे बड़ा सक्सेस की जो की है वो mock test देने से ज़्यादा ये एनालिसिस है। आपको इस तरीके से एनालिसिस करना है कि आपको ज़रूर रिजल्ट दिखेगा और इम्प्रूवमेंट दिखेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि वो किस तरीके की चीज़ें फॉलो करे कि 55 से लेकर वो इंक्रीज़ कर जाए। यहाँ पर हमारा जो टारगेट रहेगा एनटीपीसी में, पूरा पूरा टारगेट हमारा 85 प्लस का है। हमें कुछ भी करके 85 प्लस लाने हैं। कंपटीशन कितना भी हाई हो जाए, कितने भी स्टूडेंट कुछ भी कर लें, 85 से अगर वो आप नंबर ले आते हैं या 85 के अराउंड, तो आपकी जो प्री है वो बिल्कुल सिक्योर एंड सेफ हो जाएगा, आप बिल्कुल सेफ हो जाएंगे। तो इस video में आप डिस्कस करेंगे कैसे हम 55 से लेकर 85 तक का सफ़र ये तय करेंगे, क्या क्या चीज़ें करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं मैथ्स की। मैथ्स में उसने ये देखा 24 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे, 24 में उसके चार क्वेश्चन गलत हो गए। अब आपको जो भी टेस्ट देते हैं मॉक टेस्ट, वो आप ये समझ के चलिए कि आपको हर मॉक टेस्ट के लिए एक नोटबुक बनानी होगी। उस नोटबुक में हर एक टेस्ट का लिखना होगा। ये आप मेरी video देख रहे हैं, इसको अप्लाई भी करना होगा। अगर आप अप्लाई करेंगे तो गारंटी मेरी है रिजल्ट ज़रूर आएगा, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आएगा। अगर रिजल्ट नहीं आया तो आप मुझे फिर बताना। मगर अगर आप इसको स्किप कर देंगे, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है वो देख कर वो छोड़ देते हैं, वो नहीं करते एनालिसिस, क्योंकि इसमें टाइम लगता है, मेहनत लगती है। जो छोड़ देते हैं उनके marks इंप्रूवमेंट नहीं होते, जो उसमें मेहनत करते हैं उनको रिजल्ट ज़रूर मिलता है। मैथ्स में उसने चार क्वेश्चन गलत किए थे। अब डिस्कस करते हैं कि हमें कैसे कैसे उसको एनालिसिस करना है, क्या करना है। हमने ये देखा कि मेन सॉल्यूशन का उसका एक क्वेश्चन गलत हो गया। अब उसने उस हमें देखना है कि वो गलत किस लिए गया है, तो पता चला कि उससे कैलकुलेशन नहीं हो पाई। फॉर्मूले आते थे, सब कुछ आता था, मगर कैलकुलेशन में उसने दिक्कत कर दी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने देखा ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन उसको आता था, सब कुछ था, फॉर्मूला भूल गया। टेस्ट करते करते फॉर्मूला भूल गया। तो क्या करना है, उसी टाइम टेस्ट जैसे ही ख़त्म होता है, जस्ट ख़त्म होने के बाद इस प्रॉब्लम को फिक्स करना है। और इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करेंगे, आपको उसी टाइम जितने फॉर्मूले, जो फॉर्मूला आपने गलत किया है वहाँ पे वो, और जितने भी फॉर्मूलेज हैं वो फॉर्मूला निकाल के उसी टाइम फिक्स करना है। एटलीस्ट आपको तीन घंटे देने, तीन घंटे, तीन घंटे में से एक घंटे से ऊपर आपको एक घंटा या एक से डेढ़ घंटा, एक से डेढ़ घंटा आपको देना है यहाँ मैथ्स को, मैथ्स को डेढ़ घंटा देना है। नेक्स्ट उसने देखा टाइम एंड वर्क में एक क्वेश्चन गलत है। टाइम एंड वर्क में उसका क्वेश्चन गलत है, वैकल्पिक वाला, ऑल्टरनेट डेज वाला जो क्वेश्चन आता है वो उसका गलत है। किस तरीके से, जैसे पहले काम ए ने किया, फिर अगले दिन बी ने किया, फिर अगले दिन ए ने किया, इस टाइप का जो क्वेश्चन था वो उससे अटैम्प्ट नहीं हो पाया, उसने गलत कर दिया उस क्वेश्चन को। ईजी क्वेश्चन था मगर कर नहीं पाया। तो अब करना क्या है, इस क्वेश्चन के जैसे ही प्रीवियस ईयर की जो बुक है, जो भी आप प्रेफर करते हैं, राकेश यादव सर की बुक है या किरण है, जो भी आपको पसंद हो, जो आपके पास हो, जो प्रेफर करते हो, दोनों बेस्ट हैं। उस बुक के इस क्वेश्चन, इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं, इस टाइप के आपको आठ से दस क्वेश्चन उसी टाइम लगाने, चाहे पंद्रह मिनट लग जाए, बीस मिनट लग जाए। आपके पास एक घंटा से डेढ़ घंटा है मैथ्स करने के लिए। कैलकुलेशन पे आप काम करेंगे, ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूला पढ़ेंगे और इस टाइप के क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन आता है फोर्थ, एलजेब्रा। एलजेब्रा का क्वेश्चन क्यों गलत गया, उसने देखा कि एलजेब्रा का क्वेश्चन उसको आता था पूरा प्रॉपर, हर चीज़ आती थी, मगर उसके बाद भी वो पढ़ नहीं पाया। एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ, मॉक टेस्ट स्टार्ट किया, बाद में एनालिसिस किया, उसको पता चला ये क्वेश्चन तो मुझे आता था, तो गलत क्यों हुआ? जल्दबाजी में, जल्दी जल्दी पढ़ने के चक्कर में उसका ये क्वेश्चन गलत हो गया। अब गलती कितनी भारी साबित होगी ये, उसको छोटी सी गलती, एक नंबर तो ये गया जिसे एक नंबर का क्वेश्चन था, उसके साथ पॉइंट थ्री थ्री की जो नेगेटिव मार्किंग भी हुई, यानी वन पॉइंट थ्री थ्री की नेगेटिव मार्किंग, उसको उसका सामना करना पड़ेगा। One point three three negative marking हमें सिलेक्शन से बहुत दूर पहुंचा देगा। तो इस चीज़ को समझिए, बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ पेपर को पढ़िए। इस तरीके से आप नोट करना है, आपको हर टेस्ट का नोट करना है। हर टेस्ट का नोट करके एक से डेढ़ घंटा आपको मैथ्स में जो टॉपिक में प्रॉब्लम आ रही है उसी टॉपिक को आपको कवर करना है। नेक्स्ट आप बात करते हैं हम जर्नल अवेयरनेस की। जर्नल अवेयरनेस में जब उसने एनालिसिस करने की ट्राई किया तो उसने ये देखा कि उसका स्टैटिक पोर्शन में एक क्वेश्चन गलत हो गया। स्टैटिक पोर्शन उसको समझ नहीं आया, उसका गलत हो गया। उसके बाद करंट अफेयर, करंट अफेयर में उसके चार क्वेश्चन जो है वो गलत हो गए। चार क्वेश्चन बहुत आसान आसान क्वेश्चन, मगर गलत क्यों हो गए? क्योंकि पढ़ नहीं पाया। मोस्टली स्टूडेंट क्या करते हैं करंट अफेयर के लिए, वो डेली के डेली मॉर्निंग में जो करंट अफेयर शो चलते हैं ज़्यादातर यूट्यूब पे, उनको करने लिखने की कोशिश करते हैं कि करंट अफेयर का कलेक्शन कर लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, पीडीएफ इकट्ठी कर लेंगे, मटेरियल बहुत इकट्ठा कर लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें रिवाइज उसको कर नहीं पाते। मेरी तो सजेशन ये है करंट अफेयर के लिए आप लोग लिमिटेड रिसोर्सेज से पढ़ें, मगर इस तरीके से पढ़ें कि आप वो भूलें ना एग्जाम में। कमेंट बॉक्स में जब मैंने सर्च किया, देखा, मैंने कमेंट्स पढ़े, तो मुझे ये पता चला कि mock test analysis के बाद जो सेकंड सबसे बड़ा ऑप्शन है, सेकंड सबसे बड़ी जो क्वेरी थी बच्चों की, जो डिमांड है, वो करंट अफेयर की है। तो काफ़ी स्टूडेंट ने मुझसे कहा भी था कि करंट अफेयर आप करा दो। उसी चीज़ को देखते हुए मैंने खुद सोचा ये कि करंट अफेयर का जो कंपाइलेशन है, मतलब करंट अफेयर की द हिंदू है, मैगजीन्स हैं और जो पीडीएफ वगैरह होते हैं नेट पे, सब जगह से निकाल के मैं आपके लिए टॉप हंड्रेड और हंड्रेड फिफ्टी क्वेश्चन, सौ से डेढ़ सौ क्वेश्चन खुद प्रोवाइड करूंगा। आप मुझे अगर करंट अफेयर के लिए देखना चाहते हैं तो channel great I Q, great I Q इस चैनल पर सब्सक्राइब कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। आप great iq पे एक बार विजिट कीजिए, यहाँ पर मैं आपको करंट अफेयर प्रोवाइड करूंगा। अगर आपको स्टैटिक जीके में भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे वहाँ जाके कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं खुद आपको पर्सनली सबको जवाब दूंगा। great iq के थ्रू कोई सी भी दिक्कत होती है, अगर आपको बुक्स के ऑथर में, फिजिक्स के इन्वेंशंस, स्टैटिक जीके का कोई लोक नृत्य होते हैं, किसी भी चीज़ की कोई दिक्कत होती है, मैं उस पर पूरा टॉपिक पे पोर्शन बना दूंगा, वीडियो बना दूंगा और प्रोवाइड कर दूंगा। मेरा तो मकसद यही है कि मैं आपकी हेल्प करूं, बस मेरी मगर आपसे ये गुजारिश है कि आपकी मेहनत में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। आप मेहनत करते जाइए, जो स्टूडेंट मेहनत करेगा और मेहनती स्टूडेंट जो मुझसे कॉन्टैक्ट करेगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उसको हर चीज़ प्रोवाइड कर दूंगा वीडियो के फॉर्म में, चाहे किसी और तरीके से, मैं उसकी पूरी मदद करने के लिए तैयार हूँ। बस आप मेहनत करते जाइए।
अगर आपको कुछ और चीज़ें पूछनी है इससे रिलेटेड या इससे हटके भी कोई चीज़ पूछनी है तो आपको नीचे यहाँ पर मेरी इंस्टाग्राम की आईडी दिख जाएगी। इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको सभी को रिप्लाई करूँगा इंस्टाग्राम पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखते हैं हम पॉलिटी में उसने एक क्वेश्चन गलत किया। स्टैटिक जीके और करंट अफेयर को उसको प्रॉब्लम थी, करंट अफेयर की भी सॉल्यूशन करेंगे धीरे धीरे आगे, बताऊंगा वो भी। पॉलिटिकल साइंस, पॉलिटिकल में उसने गलती करी। पॉलिटिकल में गलत कौन सा क्वेश्चन हुआ? संशोधन का। संशोधन का उसने गलत कर दिया। संशोधन का क्वेश्चन गलत है। अब करना क्या है, जब पूरा एनालिसिस कर लेंगे, जब ये चीज़ लिख लेंगे, आपके पास लिखा होगा पॉलिटी में संशोधन में एक क्वेश्चन गलत है, आपको उसी टाइम जो बुक आप प्रेफर करते हैं, लूसेंट हो या मनोहर पांडे हो या कोई सी अदर बुक हो, जो आप प्रेफर करते हैं, जो पसंद है, सब बुक एक सी हैं, नॉर्मल है, सब अच्छी बुक्स हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो संशोधन आपको जो है सारे एक बार रीड करने, सारे नहीं कर पाते, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट संशोधन है वो सब पढ़ने हैं उसी टाइम। ये मैं बता रहा हूँ आपको कि मॉक टेस्ट के बाद तीन घंटे आपको ये वर्क करना है। गारंटी मेरी है, चार से पाँच मॉक टेस्ट में आपके marks इंक्रीज हो जाएंगे। नहीं इंक्रीज होते आप मुझसे कांटेक्ट कीजिए। उसके बाद हिस्ट्री, हिस्ट्री में एक क्वेश्चन गलत था लॉर्ड्स का। सपोज करते हैं वॉरेन हेस्टिंग में से ही मान लेते हैं एक क्वेश्चन गलत है, वॉरेन हेस्टिंग का कुछ क्वेश्चन आया था वो गलत कर दिया। अब इसको कैसे फिक्स करेंगे? वॉरेन हेस्टिंग और वॉरेन हेस्टिंग के साथ साथ जो दो तीन लॉर्ड्स होते हैं, कॉर्नवॉलिस, जॉन शोर, इन दो तीन के बारे में हम पंद्रह मिनट तक पढ़ेंगे उसी टाइम टेस्ट के बाद। इससे होगा क्या, अगर नेक्स्ट टेस्ट में कभी भी आपके पास कॉर्नवॉलिस या किसी अदर लॉर्ड्स के बारे में क्वेश्चन आता है तो आपको याद रहेगा कि मैंने इसमें गलत किया था और मुझे अब कभी गलत नहीं करना है इसके बारे में। साइंस में भी यही पैटर्न फॉलो करना है। अगर उसके यहाँ पर फिजिक्स और केमिस्ट्री में क्वेश्चन गलत जाते हैं तो उसको इसी के बाद फिक्स करना है। जीएस को भी आपको एक घंटा एटलीस्ट देना होगा। अगर आप डेढ़ घंटा मैथ्स को देते हैं मॉक टेस्ट के बाद तो एक घंटा आपको जीएस को भी देना पड़ेगा। यहाँ तक हमारे दो सेक्शन कवर हो गए, उसका हमने एनालिसिस कर लिया कि हमें किस तरीके से क्या-क्या नोट करना है और टेस्ट के बाद क्या करना है। फाइनली सेक्शन बचता है हमारा रीजनिंग। रीजनिंग में तीस क्वेश्चन आते हैं, छब्बीस इसने अटेम्प्ट किए थे, दो इसने गलत कर दिए क्वेश्चन। गलत कौन से क्वेश्चन किए? एक सीरीज का इससे क्वेश्चन गलत हो गया, स्टेटमेंट एंड आर्गूमेंट का, सीरीज का समझ ही नहीं पाया, प्रैक्टिस नहीं की थी, स्टेटमेंट एंड आर्गूमेंट का इसलिए गलत कर दिया, रीड नहीं कर पाया सही से, जल्दबाजी, वही प्रैक्टिस की कमी और जल्दबाजी। आपको कॉन्फिडेंस रखना होगा, आपको पता होना चाहिए कि आपने इतनी प्रैक्टिस कर ली है कि मैं क्वेश्चन कर लूँगा। वहाँ पर आपको मानसिक संतुलन बनाए रखना है अपना, क्वेश्चन को आराम से करना है। कम से कम आपको आधा घंटा आधा घंटा आपको हर टेस्ट के बाद रीजनिंग में देना है, इसको लाइटली नहीं लेना। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट इसको लाइटली ले लेते हैं, सोचते हैं कि आसान सा सब्जेक्ट है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मगर ये वो सब्जेक्ट है जो थोड़ा थोड़ी सी हेर फेर के बाद स्टूडेंट्स को पीछे छोड़ देता है। इसको बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना। अगर आपके 26 marks भी आ रहे हैं तब भी आपको कोशिश करनी है कि 28 तक लेके जाने हैं, कैसे ना कैसे करके। ईजी सब्जेक्ट है, सब लोग marks करते हैं इसमें, सब स्कोर करते हैं। अगर आप एक स्कोर भी कम कर जाएंगे तो और लोगों से पीछे हो जाएंगे, तो कम से कम इस सब्जेक्ट में तो स्कोर करना है। तो यहाँ तक हमने बात कर ली अपने तीनों सेक्शन की, मैथ्स, जीए और हमारा रीजनिंग। किस तरीके से हमें नोटबुक में उसको नोट करना है और टेस्ट के बाद हमें तीन घंटे इस पर कैसे काम करना है। ये एनालिसिस आप आधे घंटे में कर सकते हैं और उसके बाद ढाई से तीन घंटे आपको पढ़ना है, तुरंत उसको फिक्स करना है। जो प्रॉब्लम चल रही है उसको उसी टाइम जड़ से ख़त्म कर देना है। यकीन मानिए पाँच टेस्ट के बाद अगर आपके नंबर इंप्रूवमेंट नहीं आता है तब आप मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा डायरेक्ट। अब हम बात करते हैं हमारा टारगेट क्या है, हमें कहाँ तक पहुँचना है। टारगेट जो है हमारा यहाँ पर 85 का है। 85 प्लस दिमाग में डाल लेना है ये नंबर, ये नंबर को दिमाग में रखना है बिल्कुल कि चाहे कुछ भी हो जाए, कितना भी कंपटीशन हो जाए, कैसे भी दिन चले जाएं, पेपर कैंसिल होने की बात चले जाए, कुछ हो, हमें तो बस ये marks अचीव करने हैं, ये स्कोर करना है। अगर आपने दिमाग में नंबर बैठा लिया, एग्ज़ाम तो आपको निकलने से कोई नहीं रोक सकता फिर, ये मेरी गारंटी है, आप देख लीजिएगा। अब इसको हम ब्रेक कैसे करेंगे? मेरा जो होता था मैं हर पोर्शन को डिवाइड करता था कि हाँ मुझे इस सेक्शन में इतने marks करने ही करने हैं। अब टारगेट मैंने ये बनाया कि मैथ्स में 27 मार्क्स मुझे लेकर आने, जीएस में 30 और रीजनिंग में 28। ये वो नंबर हैं जो अगर मैं अचीव कर लूँ तो 85 को मैं अचीव कर सकता हूँ। यही इस marks को मेरे को डिवाइड करना है 85 नंबर्स को कि मुझे इतने इतने अगर मैं कर पाऊँ तो मैं 85 तक पहुँच सकता हूँ। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी अगर इसमें हो जाता है चार पाँच नंबर तो भी आपके 80 अबव ही रहेंगे, जिससे ईजिली पेपर क्रैक हो जाएगा। तो ये था पूरा मॉक टेस्ट। ये उस तरीके से था जिस तरीके से मैं फॉलो करता था। ये पूरी strategy आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी, क्योंकि ये मेरी खुद पर्सनल है। मैं हर मॉक टेस्ट के बाद तीन से चार घंटे देता था, किस हिसाब से देता था वो मैंने आपको सब शेयर कर दिया। अब आपको जो भी प्रॉब्लम हो सकती है, कोई प्रॉब्लम है वो कमेंट कर सकते हैं। मैंने आपको बता दिया यहाँ पर ये great IQ चैनल है, इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहाँ पर आपसे मुझसे बात कर सकते हैं। study with math को सब्सक्राइब कर सकते हैं, यहाँ पर भी मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। इंस्टाग्राम की आईडी आपको दे दी थी, अभी भी शो हो जाएगी यहाँ पर नीचे इंस्टाग्राम की आईडी, यहाँ पर जाके डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। अगर किसी को बात करनी है तो मैं कॉन्टैक्ट में सब कुछ बता दूंगा। कोई प्रॉब्लम नहीं लेनी है, धीरे धीरे करके मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा, बिल्कुल सही गाइडेंस करूँगा, क्योंकि मैं भी अभी उसी लाइफ से, स्टूडेंट लाइफ से ही हूँ, तो मैं बिल्कुल सही गाइड करूँगा। मैं कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं बताऊँगा जिससे आपका टाइम वेस्ट हो। मेरी सजेशन ये है, स्क्रीन जोन, मोबाइल, लैपटॉप, इन सबसे थोड़ा सा दूर रहें, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपनी पढ़ाई पे दें। सिर्फ और सिर्फ जिस पैटर्न से आपको बताया गया है वैसे आप मॉक टेस्ट दें।
उसको एनालिसिस करें। कोई और अदर प्रॉब्लम आती है किसी सब्जेक्ट में, किसी पोर्शन में, मुझे कमेंट करें, मैं आपको पूरी अच्छी तरीके से गाइड करूंगा, जितनी हेल्प हो सकेगी पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो के फॉर्म में बोलोगे वीडियो ला के दूंगा आपको, कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये था वीडियो का एनालिसिस। अब हमारा मॉक टेस्ट का पूरा आपको उम्मीद करता हूँ समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी थोड़ी सी ये मेहनत अच्छी लगती है तो इस video को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। मेरा सपोर्ट उसमें ही है। अगर आप इस video को शेयर कर देंगे, आपको लगता है कि मैंने सच में दिल से ईमानदारी से आपके लिए कुछ चीज़ पेश की है, तो आप बस इस, इस video को शेयर कर सकते हैं बस आगे। नेक्स्ट video में मैं कोशिश करूँगा आपके जो और डाउट्स थे कमेंट सेक्शन के, उसको भी क्लियर कर दूँ। और भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए bye, take care, all the best.